कड़ी मेहनत आपको वहां पर पहुंचा देती है जहां अच्छी किस्मत शायद आपको पहुंचा दे। और मैंने अक्सर लोगों को यह सुनते हुए देखा है कि उनकी किस्मत अच्छी नहीं होती, ऐसे बहुत लोग बोलते हैं। अगर आपकी किस्मत अच्छी नहीं है तो कड़ी मेहनत करिए, शायद जो कड़ी मेहनत आपको आपके जीवन में दे सकती है ना, वो अच्छी किस्मत भी आपको नहीं दे सकती। क्लास को स्टार्ट करूंगा और बोलूंगा चैनल के ऊपर जो भी नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजिएगा ताकि हर एक क्लास का अपडेट आप सभी को मिलता रहे। और इस क्लास का पूरा का पूरा PDF आपको टेलीग्राम के ऊपर मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आज कवर करेंगे हम सभी 21 March के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के साथ। तो देखते हैं आज का पहला प्रश्न हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है। और आज का जो पहला प्रश्न है 21 March का, वो यह है, निर्मित कार्य के निकाय के रूप में मानवता के लिए निरंतर सेवा करने के लिए 2020 का प्रिट्जकर आर्किटेक्चर पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है, उनका नाम आपको बताना है। और ये जो अवार्ड दिया गया है वो दिया गया है आपका योवन फेरल को और किसको, सैली मैकनमारा को। ऑप्शन नंबर आपका डी। और आपको मैं एक बात और बता दूं, ये दो लोगों को जो अवार्ड दिया गया है, यह लोग जो है वो आयरलैंड के रहने वाले हैं। तो आज का आपका पहला प्रश्न यहीं से निकल कर आ रहा है कि आयरलैंड का मुद्रा और वहां का राजधानी और वहां के प्रधानमंत्री का नाम है क्या, ये आप सभी को कमेंट कर कर बताना है। यह आपका आज का पहला प्रश्न है। अगला प्रश्न हमारे सामने है कि बीसीसीआई के क्रिकेट सलाहकार समिति के द्वारा राष्ट्रीय चयन पैनल के अध्यक्ष के रूप में किसे नामित किया गया है। बीसीसीआई के क्रिकेट सलाहकार समिति के द्वारा राष्ट्रीय चयन पैनल के अध्यक्ष यानी प्रेसिडेंट के रूप में, चेयरमैन के रूप में किसे नामित किया गया है, और उनका नाम है इंडिया के पूर्व स्पिनर, बहुत अच्छे स्पिनर रह चुके हैं, जिनका नाम है आपका सुनील जोशी। ऑप्शन नंबर आपका बी। और बीसीसीआई का प्रेसिडेंट कौन है ये आप सभी को पता है, सौरभ गांगुली, जिसके ऊपर क्वेश्चन बन चुका है आपके सीएचएसएल के एग्जाम में। और एक क्वेश्चन और बना था कि बीसीसीआई का हेडक्वार्टर कहां पर है, तो ये भी आप सभी को पता है मुंबई में। और अगर पूछ दे आईसीसी का हेडक्वार्टर कहां पर है तो आप क्या बोलेंगे, अबू धाबी में। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, रक्षा मंत्रालय ने देश में दो रक्षा औद्योगिक गलियारे स्थापित करने का निर्णय लिया है। एक गलियारा जो है वो उत्तर प्रदेश में है, दूसरा निम्नलिखित में से किस राज्य में जो है वो स्थापित किया जाएगा ये आपको बताना है। और दूसरा जो स्थापित किया जाएगा वो किया जाएगा आपका तमिलनाडु में। और तमिलनाडु के सीएम कौन है? इडापड्डी के पलानीस्वामी। राज्यपाल तो बनवारी लाल पुरोहित। और कैपिटल क्या है तो वो है आपका चेन्नई। अगले क्वेश्चन पर बढ़ने से पहले बोल दूं, आप किसी भी एग्जाम का जो है मॉक टेस्ट, speed test दे सकते हैं हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड करने कर कर, जो आपको गूगल के प्ले स्टोर पर मिल जाएगा। और किसी भी एग्जाम का, यानी किसी भी एग्जाम का, एसएससी के सारे एग्जाम का, रेलवे के सारे एग्जाम का या बैंक के सारे एग्जाम का जो है मॉक टेस्ट आप फोन के ऊपर दे सकते हैं हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद। और वहां से अगर 399 वाला पैकेज बाई करते हैं तो एक साल के वैलिडिटी के साथ आपको ये मिल जाएगा और हर एक एग्जाम आप सभी हिंदी और इंग्लिश में भी दे सकते हैं। ठीक है, तो देखते हैं अगला प्रश्न हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है। और अगला जो प्रश्न है हमारे सामने वो यह है, आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन है जो श्रीलंका के खिलाफ मैदान में उतरने के बाद 500 टी ट्वेंटी मैच खेलने वाला विश्व का पहला खिलाड़ी जो है वो बन गया है। यानी आप सभी को पहले मैं ये क्लियर कर दूं कि टी ट्वेंटी क्रिकेट मैच 500 मैच खेलने वाले एक लौते प्लेयर जो है वो है आपके वेस्टइंडीज के कैरन पोलार्ड, ऑप्शन नंबर आपका डी। आप सभी को पता है मुंबई इंडियन के लिए आईपीएल में ये खेलते हैं। तो कैरन पोलार्ड जो है वो पहले खिलाड़ी बन चुके हैं जिन्होंने टी ट्वेंटी क्रिकेट मैच 500 मैच जो है वो इन्होंने खेला है। दूसरे नंबर पर है जो इन्हीं के टीम के खिलाड़ी जो है वो भी जो है वो चेन्नई सुपर किंग्स से खेलते हैं, आप सभी को उनका नाम पता होगा, ब्रेवो। ठीक है, और तीसरे नंबर पर इन्हीं के देश के खिलाड़ी जो है वो है आपके क्रिस गेल। तो ऊपर के टॉप तीन प्लेयर जो है वो वेस्टइंडीज के हैं जिन्होंने सबसे ज्यादा टी ट्वेंटी मैच खेला है। और सबसे शीर्ष पर कौन है तो वो है आपके कैरन पोलार्ड जिन्होंने 500 मैच खेला है, ब्रेवो 453। और अगर बात करें तीसरे नंबर पर गेल की तो इन्होंने 403 मैच खेला है। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, गृह मंत्रालय यानी होम मिनिस्टर ने गैर मान्यता प्राप्त निकायों और लापता बच्चे और आप अपराधियों की पहचान करने के लिए निम्नलिखित निम्नलिखित में से किस प्राणी को मंजूरी दी है? कौन सा जो है वो सिस्टम जो है वो आप सभी का विकसित किया गया है, तो उसका नाम क्या है? स्वचालित चेहरे की पहचान प्रणाली, ऑप्शन नंबर आपका डी। अगला प्रश्न हमारे सामने है, निम्नलिखित में से किसने कोविड नाइनटीन प्रबंधन पर सभी राज्यों के लिए एक राष्ट्र स्तर की परीक्षण कार्यशाला का आयोजन करने का निर्णय लिया गया है? और यह निर्णय लिया गया है आपका हेल्थ मिनिस्टर के द्वारा, यानी स्वास्थ्य मंत्रालय के द्वारा। और ये मंत्रालय किसके पास है? तो डॉक्टर हर्षवर्धन, आप सभी को पता है दिल्ली से सांसद भी है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, सेतु भारतम योजना के तहत सरकार का जो लक्ष्य है राष्ट्रीय राजमार्गों पर और निर्बंध यात्रा करके सुरक्षा सुरक्षित करने का और यातायात को कम करने का लक्ष्य किस वर्ष तक सड़क, सड़क की मृत्यु दर जो है वो पचास प्रतिशत तक, पचास प्रतिशत तक जो है वो कम हो जाएगी। जो भी रोड एक्सीडेंट होता है वो 50% तक जो है वो कम हो जाएगा। यह टारगेट कब तक रखा गया है सरकार के द्वारा? तो वो टारगेट रखा गया है आपका 2020 तक। अगला प्रश्न हमारे सामने है, स्लोवेनिया के नए प्रधानमंत्री का नाम क्या है, यह आप सभी को बताना है। तो स्लोवेनिया के नए प्रधानमंत्री के नाम रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो उनका नाम है जेनेस जनसा, ऑप्शन नंबर आप सभी का सी। और एक बात, यहां का कैपिटल क्या है, यानी कि राजधानी क्या है, तो वो है आपका लुजुबलजना। और मुद्रा क्या इस्तेमाल करते हैं यहां पर, तो वहां पर मुद्रा इस्तेमाल करते हैं आपका यूरो। अगला प्रश्न हमारे सामने है, India pharma and India medical device 2020 सम्मेलन निम्नलिखित में से किस शहर में आयोजित किया जाएगा? The India pharma and India medical device 2020 conference will be held in which of the following city? और ये सम्मेलन जो है वो आयोजित किया जाएगा आपका गांधीनगर में। और गांधीनगर आप सभी को पता है गुजरात का जो है वो राजधानी है। गुजरात के सीएम कौन है? विजय रूपानी। और राज्यपाल की बात करें तो वो है आपके आचार्य देवव्रत। अगला प्रश्न हमारे सामने है, सेना के अंतर्राष्ट्रीय सेमिनार प्रज्ञान कॉन्क्लेव 2020 का आयोजन जो है वो भूमि योध अध्ययन केंद्र द्वारा कहां पर आयोजित किया जा रहा है? और यह किया जा रहा है आपका नई दिल्ली में, ऑप्शन नंबर आपका डी। अगला प्रश्न हमारे सामने है, 2023 में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक ओलंपिक समिति सत्र की मेजबानी के लिए कौन सा शहर जो है वो तैयार किया गया है? यह क्वेश्चन आप सभी को बताना है। Which city all set to host the International Olympic Committee session in 2023? और यह किया जाएगा आपका महाराष्ट्र का राजधानी आपका मुंबई में। और महाराष्ट्र का कैपिटल सभी को पता है मुंबई।
वहां के मुख्यमंत्री कौन है? भगत सिंह कोश्यारी। और मुख्यमंत्री बोल रहा हूं राज्यपाल, और मुख्यमंत्री कौन है? उद्धव ठाकरे। तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट करंट अफेयर 21 मार्च का। इसका पूरा पीडीएफ आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो यहां से आप सभी जो है डाउनलोड कर सकते हैं। सो मेरे जितने भी भाई बहन देख रहे हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। आपका दिन बहुत अच्छा हो और अपने साथ साथ अपने मम्मी और पापा का भी ख्याल रखिएगा। और 22 मार्च को जो है वो आप सभी मोदी जी के द्वारा भारत देश को अलर्ट करने के लिए, क्योंकि आप सभी को पता है अभी हम सभी को सेफ्टी में रहने की बहुत आवश्यकता है, तो मैं यही आप सभी से गुजारिश करूंगा कि जितने भी रूल्स एंड रेगुलेशन भारत सरकार के द्वारा निकाला जा रहा है कोरोना वायरस से बचने के लिए, वो आप सभी उस आदेश का जो है वो पालन कीजिएगा, ठीक है। चलिए।